नमस्कार सभी को, राम राम। आप लोग अपना मन पसंदीदा चैनल JK Media देख रहे हैं और जो दर्शक इस वीडियो को बाद में भी देखेंगे उनको भी राम राम। जिन जिन घरों में लाइट नहीं है, जिनके मोबाइल चार्ज नहीं है, जब उनके मोबाइल चार्ज हो जाएंगे तब भी वो अगर ये वीडियो देखेंगे तब भी उन लोगों को मेरी तरफ से राम राम। देखिए, बिजली का संकट जम्मू के अंदर पिछले दो दिनों से है और आज लगभग तीसरा दिन है जब बिजली का संकट जम्मू में चल रहा है। और ये बिजली का संकट जो है अभी इतना बढ़ चुका है कि अभी भी कई इलाकों में जो है बिजली नहीं है, जिनमें तालाब तिल्लो, जिनमें जानीपुर, जिनमें रूपनगर के कई इलाके और त्रिकुटा नगर के कई इलाके भी आते हैं। लेकिन कई ऐसे भी इलाके हैं जहां पर बिजली जो है रिस्टोर भी हो रही है। लेकिन इसी सब में बिजली विभाग के कर्मचारी और सरकार के बीच में वार्तालाप भी चल रही है। उनके बीच में जो है डिस्कशंस जो चल रही हैं उसमें आज पांचवा राउंड हुआ, यानी कि उनकी वार्ता का आज पांचवा राउंड हुआ, जिसके अंदर आज अभी तक तो कोई हल निकला नहीं है। लेकिन सरकार चाहे तो हल निकल सकता है, हल बड़े अच्छे से हल निकल सकता है और ये Strike ख़त्म हो सकती है। लेकिन अभी तक जो है हल निकलता कुछ सामने नज़र आ नहीं रहा। आज शाम को भी बिजली कर्मचारियों द्वारा जो है कैंडल लाइट मार्च निकालनी थी, लेकिन उन्हें परमिशन नहीं दी गई। इस समय भी जिन जिन इलाकों में बिजली नहीं है वो अपनी तरफ से कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कि अभी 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 तक कहाँ कहाँ पर बिजली नहीं आई है। और वो लोग जिनके इलाकों में बिजली आ चुकी है, अभी रिस्टोर हुई है, वो भी बता सकते हैं जिनके इलाकों में बिजली रिस्टोर हो चुकी है। बिजली को रिस्टोर करने का पूरा काम किया जा रहा है, जिसके अंदर ना ही सिर्फ जम्मू बल्कि सांबा, कठुआ, पुंछ, राजौरी, इन इलाकों में भी जहां जहां फॉल्ट्स की वजह से बिजली बंद हुई है वहां पर बिजली को रिस्टोर करने के लिए अथॉरिटीज़ काम कर रही हैं। लेकिन इसी बीच में मैं लगातार अपने जो पीडीडी के एम्प्लॉयज़ हैं उनकी भी मांग को उजागर कर रहा हूं कि उनकी मांग भी बड़ी जायज़ है, वो भी जेन्युइन डिमांड्स अपनी लेकर आए हैं और उसमें भी सरकार को जो है उन जायज़ डिमांड्स को पूरा करना चाहिए और उसके ऊपर एक ब्लैक एंड वाइट में एक सर्कुलर जारी करके जो इनकी डिमांड है उसको पूरा करना चाहिए। बिजली विभाग और और सरकार के बीच में जो पेच फंस रहा है वो यही है कि लिखित में सरकार अभी कुछ नहीं दे रही है। तो लिखित में जब तक सरकार नहीं कुछ देगी तब तक बिजली विभाग के कर्मचारी जो हैं वो भी मान नहीं रहे हैं। तो आज सत्रह तारीख से आज बीस तारीख हो रही है, सत्रह तारीख रात बारह बजे से जो है ये बिजली की वर्क कॉल ऑफ Strike शुरू हुई थी और वो अभी तक लगातार चल रही है, जिसके अंदर अभी तक पांचवा राउंड भी हो चुका है डिस्कशन का सरकार के साथ, लेकिन कुछ फ्रूटफुल डिसीजन नहीं निकला है, कुछ ऐसा पॉजिटिव डिसीजन नहीं निकला है जिससे कि ये जो Strike है वो ख़त्म हो जाए। लेकिन इसी बीच में जहां पर ये Strike चल रही है, वहीं पर कश्मीर से कुछ नेता जो हैं हमारे यहाँ की कुछ तस्वीरों को लेकर एक प्रोपेगेंडा भी कर रहे हैं, जिसके अंदर इंडियन आर्मी जो पावर ग्रिड स्टेशन में जाकर काम कर रही है, उन तस्वीरों को लेकर कश्मीर के नेता जो हैं 370 का रोना भी शुरू कर चुके हैं। मैं हमारे यहाँ के जो लोग हैं, खास करके हमारे जम्मू प्रोविंस के 10 ज़िलों के जो लोग हैं, उनको मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि कश्मीर के नेताओं के इस प्रोपेगेंडा से बच के रहें। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कश्मीर के नेता कभी भी जम्मू के लिए नहीं सोचते। उनके लिए सिर्फ अगर सोचना है, बात करनी है, तो वो सिर्फ और सिर्फ कश्मीर के लिए ही बात करनी है। ये आज उन्होंने एक बार फिर से साबित किया। मैं आपको बताता हूं साबित किस तरह से किया, जिसमें मैं मैं साफ तौर पर कहता हूं कि जम्मू प्रोविंस के लोगों के बारे में ये लोग नहीं सोचते, इसीलिए ये हमेशा anti Jammu campaign, anti Dogras campaign चलाते हैं, चाहे वो रसाना मर्डर केस हो, चाहे वो कोई भी मुद्दा हो। जम्मू के डोगरों को ये हमेशा जो है उस तर्ज पर नहीं देखते जिस तर्ज पर जो है कश्मीरियत को या कश्मीरियों को देखते हैं। मैं आपको बता दूं, आज जब डीलिमिटेशन का एक प्रपोजल की बात आई, जो अभी भी पूरी तरह से ऑन ऑन रिकॉर्ड अभी सामने नहीं आया है, लेकिन प्रपोजल ये कह रहा है कि जम्मू को छः सीटें ज़्यादा मिलेंगी इस बार की डीलिमिटेशन कमीशन की जो रिपोर्ट आएगी, और कश्मीर को एक सीट, जिसके बाद जम्मू की जो सीटें हैं वो 43 हो जाएंगी और कश्मीर की हो जाएंगी लगभग 47 के करीब। लेकिन इसमें भी इसमें भी जो है कश्मीर को इतनी दिक्कत हो गई है, कश्मीर के नेताओं को दिक्कत हो गई है, वो कह रहे हैं कि ये ये सही नहीं हुआ है, ये सही नहीं हुआ है। आज तक जो कुछ कश्मीर को मिलता रहा है, जितनी सीटें कश्मीर को मिलती रही हैं, सब कुछ कश्मीर को मिलता रहा है, हमेशा वहां का चीफ मिनिस्टर बनता रहा है, तब तक सब सही था। पहली बार जम्मू को छह सीटें मिलने लगी तो परेशानी हो गई, परेशानी खड़ी हो गई। इसलिए इनके प्रोपेगेंडा में बिल्कुल मत आइएगा। अगर बिजली जम्मू प्रोविंस में बंद है तो उसका हल भी जम्मू प्रोविंस खुद ही करेगा। इनके प्रोपेगेंडा में बिल्कुल मत आइएगा, क्योंकि इनको तो वैसे ही इंडियन आर्मी से प्रॉब्लम है, इन्हें तो वैसे ही इंडियन आर्मी नहीं पसंद है। लेकिन ये वही इंडियन आर्मी है जिन्होंने 2014-13 में जब सैलाब आया था कश्मीर के अंदर, तब वहां से कश्मीरियों की जान बचाई थी। याद होंगी वो तस्वीरें जब सैलाब से इंडियन आर्मी हमारे कश्मीरी भाई बहनों को बचा रहे थे। ये वही इंडियन आर्मी के हाथ थे। आज वही इंडियन आर्मी की तस्वीरें 370 का रोना लेने के लिए सामने लाई जाती हैं।
इसलिए इनके प्रोपोगंडा में बिल्कुल मत आइएगा, क्योंकि इनको ये बर्दाश्त ही नहीं होता कि जम्मू की छह सीटें कैसे बढ़ गई। मैं तो मुबारकबाद दूंगा जम्मू को, मैं तो जम्मू के एक एक व्यक्ति को मुबारकबाद दूंगा। अगर हमारी छह सीटें बढ़ती हैं तो हमारी जो कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं वो 43 तक हो जाती हैं। हालांकि ये कम है, ये कम है, हमें पूरी बराबरी चाहिए, हमें कश्मीर की सीटों की जितनी बराबरी चाहिए, उसके बाद बात होती है आगे। लेकिन अगर ये छह सीटों से ज्यादा सीटें डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट में आती हैं तो वो होगा सही, वो होगा सही जस्टिस जो आज तक जम्मू के साथ नहीं हुआ है। इसीलिए मैं पहले ही कह रहा था, इस प्रोपोगंडा में बिल्कुल भी मत आइएगा। और मैं तो हैरान हूं कि जो कश्मीर के नेता जम्मू को ज्यादा सीटें मिलने के ऊपर बोल रहे हैं, उनके जो नेता जम्मू के अंदर हैं वो जम्मू के अंदर किस तरह से अपना मुंह दिखाते होंगे, क्योंकि उनके नेता तो जम्मू के खिलाफ बोल रहे हैं, जम्मू के खिलाफ बोल रहे हैं क्योंकि जम्मू को छह सीटें मिल रही हैं। छह सीटें मिलने पर इतनी परेशानी, इतनी परेशानी। भाई जब कश्मीर को सारे फंड्स जाएंगे, डल को जबरदस्त फंड्स जाएंगे, तब कोई परेशानी नहीं। पहली बार जम्मू को छह सीटें मिलने लगी तो परेशानियों का पहाड़ टूट गया। अब भाई मुझे ना इस ये बात कहने के ऊपर ना ये मत कहिएगा कि बीजेपी का स्पोक्स पर्सन है, प्लीज अपने थोड़े से दिमाग को ना ठीक रखिएगा। हाँ, जम्मूवादी जरूर कहिएगा, मैं जम्मूवादी हूं, मैं जम्मू का, जम्मू की बात रखने वाला हूं, और आपको भी खुश होना चाहिए कि भाई जम्मू की बात तो रख रहे हैं ना, रखी जा रही है। आज हमें छह सीटें मिल रही हैं, उसके पीछे श्रेय जाता है जम्मू के एक एक आदमी को। मैं श्रेय देता हूं जम्मू के उन सोशल एक्टिविस्टों को जो रियल सोशल एक्टिविस्ट हैं। मैं श्रेय देता हूं मनु खजूरिया जी को जो लगातार जम्मू की बात कर रही हैं। मैं श्रेय देता हूं मोनिका लंगे जी को जो कि डॉक्टर होने के के साथ साथ जम्मू की बात हर जगह रख रही हैं। मैं श्रेय देता हूं डॉक्टर विकास पादा जी को जो हर जगह जम्मू की बात रख रहे हैं। मैं श्रेय देता हूं उन व्यक्तियों को जो जम्मू के लिए जी जान एक कर देते हैं हर प्लेटफॉर्म के ऊपर। और ये सभी इन्हीं लोगों की ही बदौलत है कि आज जम्मू को अपने अधिकार मिल रहे हैं। और वो लोग जो 370 की आ, फायदे पूछ रहे थे, मेरे ख्याल से ये पहला फायदा है। अब आंखें मत बंद कर लीजिएगा, कान मत बंद कर लीजिएगा, ये पहला फायदा है। ये छह सीटें हमारे फायदे की हैं। लेकिन मैं कल देख रहा था, मैं आज आज ही की बात है, आज मैं जब दिन में ये बात कर रहा था तो एक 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 एक, एक व्यक्ति हैं, वो बोल रहे थे पहले बिजली तो दे दो डिस्ट्रिक्टों में, बाद में डिस्ट्रिक्टों की बात करना। भैया आपको ये नहीं समझ आ रहा कि भाई डिस्ट्रिक्ट्स आपकी छः बढ़ रही हैं, आपकी छः कॉन्स्टिट्यूएंसीज, माफ़ कीजिएगा छः कॉन्स्टिट्यूएंसीज बढ़ रही हैं, अभी भी आप वही बात कर रहे हैं। जहां पर बिजली की बात है वो एक अलग मुद्दा है।
हर चीज़ को 370 के साथ मत जोड़िए, जोड़ा करें। भाई बिजली नहीं आ रही तो 370, पानी नहीं आ रहा 370, पता नहीं अब ये भी बोलना शुरू हो जाएंगे घर में अगर सुबह दूध वाला लेट आया तो वो भी 370 की वज-, वजह से है, या फिर, अ, मोहल्ले में सब्जी वाला सब्जी की रेहड़ी लेके नहीं आया तो वो भी 370 के कारण है। ऐसा मत बोलना शुरू हो जाएगा, वरना बहुत परेशानी हो जाएगी। हर चीज़ में 370 लेते रहेंगे। आपके मोहल्ले में दुकानदार अगर दुकान लेट खोलेगा, शायद उसको कोई अपने, अ, अपना कोई घर का काम होगा और वो दुकान अपनी लेट खोले, तब भी ये बोलेंगे 370 की वजह से आज दुकान लेट खुली है। तो थोड़ा सा अपनी सोच को बढ़ाएं और ये जो हमें 6 सीटें मिली हैं इसके लिए, अ, एक बड़ा परिश्रम है हमारे जम्मू के लोगों का और हमारे जम्मू की उन आवाज़ों का जिन्होंने हर चीज़ को छोड़कर सिर्फ जम्मू की डोगरियत की बात की, डोगरों की बात की, 10 ज़िलों की बात की। और वो लोग जो सिर्फ हमें 2.5 ज़िलों का कहते हैं उनके मुंह पर भी एक मुंह तोड़ जवाब है। लेकिन अभी भी कई चीज़ें और होनी बाकी हैं, जिनमें सबसे बड़ी चीज़ है महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी। अभी भी हमें वो छुट्टी लेनी है, इसीलिए उसके लिए भी आवाज़ उठानी है। हम सब लोग आवाज़ उठा रहे हैं और महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी लेकर रहेंगे। और इसके साथ-साथ हमारे एयरपोर्ट का नाम भी या तो महाराजा हरि सिंह जी के नाम पर हो या महाराजा गुलाब सिंह जी के नाम पर हो। ये सब चीज़ें हमें अगर मेहनत और परिश्रम करके ही लेनी पड़ेगी, तो हम सबको एक साथ होकर वो चीज़ें लेनी है। लेकिन बात हम बिजली की कर रहे थे। इस समय सरकार के पास हर चीज़ है और सरकार बिजली विभाग के कर्मचारियों से बात करके इस पूरे मुद्दे को हल कर सकते हैं और सरकार ये कर भी रहे होंगे। और आशा है कि कल तक सारी जगह बिजली भी रिस्टोर हो जाए और सब लोगों को, सब लोग और जो बिजली कर्मचारी हैं उनकी भी डिमांड जो है सरकार ज़रूर माने। आप लोग अपनी राय इस वीडियो पे रखिए और एक बार फिर से जम्मू के एक-एक व्यक्ति को, जम्मू के 10 ज़िलों के एक-एक व्यक्ति को 6 सीटें जो बढ़ रही हैं डीलिमिटेशन कमीशन में, उसकी मुबारकबाद है। लेकिन ये कम है, हमें तो बराबरी चाहिए थी, हमें तो कश्मीर जितनी बराबरी चाहिए, बराबरी, बराबरी की सीटें होनी चाहिए। देखते हैं, अभी तो ये प्रपोजल है, देखते हैं कि जो रिपोर्ट सबमिट होगी उसके अंदर क्या सामने आता है। लेकिन जब तक सीटें बराबर नहीं होती तब तक जो है हमारे साथ इनजस्टिस ही होगा, हमारे जम्मू के साथ इनजस्टिस है। और सबसे बड़ी बात है कि कश्मीर में 10-10, 20-20 हजार की पॉपुलेशन के ऊपर एक, एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है और जम्मू में डेढ़ डेढ़ लाख की पॉपुलेशन के ऊपर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है। क्या ये अन्याय नहीं है? क्या इस अन्याय की बात की कभी कश्मीर के नेताओं ने? नहीं की। देखते रहें JK Media, अपनी राय जरूर रखिएगा और सभी को मुबारकबाद 6 सीटों की। और जिनको, जिनके पेट में दर्द हो रही है उनको उसके लिए एक अच्छी सी दवाई लेनी चाहिए और उससे जल्दी ठीक हो जाएंगे। बाकी मैं चाहूँगा कि सरकार हमारी बिजली विभाग के कर्मचारियों की जो जायज़ मांगे हैं उनको जल्द से जल्द पूरी करें और हो सकता है कि आज रात तक मैक्सिमम घरों में बिजली आ जाए और जहां पर आज भी नहीं आएगी तो कल दोपहर तक मैक्सिमम बिजली जो है रिस्टोर हो जाएगी। धन्यवाद सभी को मेरी तरफ से। राम राम।